The master Prakash classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश सुपर टेट के जो हम लोग प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं, उसका अगला प्रैक्टिस सेट आप लोग के समक्ष लेकर आए हुए हैं। इसमें भी हम लोग 150 प्रश्नों को कवर करेंगे। तो चलिए आप लोग हमारे साथ देखते हैं आज आपके प्रश्न कितने सही बनते हैं। तो ये इसमें जो पहला पोर्शन है, इसमें पहला और ती, दूसरा तीसरा प्रश्न जो है ये गद्यांश से लिया गया है। पहले आप लोग गद्यांश को पढ़ लें, हमने जो है इसको पहले ही पढ़ रखा है, इसको आप लोग पढ़ें। उसके बाद जो प्रश्न पूछा जाएगा गद्यांश का, उसका आप आप जो है उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखते रहना है, ठीक है। तो चलिए उम्मीद है कि पढ़ लिए होंगे, और जो नहीं पढ़ पाए होंगे वो वीडियो को रोक करके पढ़ लेंगे, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं, गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होगा। तो इसमें बताना है कि उचित शीर्षक कौन सा होगा। ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, जैसे कि धन की लोलुपता है, धन की महत्व है, धन की मनुष्यता है, या फिर मनुष्यता का महत्व है। तो पहले का जो ऑप्शन सही होगा वो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। धन की मनुष्यता जो है यही उप जो है आपके उचित गद्यांश शीर्षक का जो है शीर्षक होगा गद्यांश का, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है धन की पूजा से अभिप्राय क्या है। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन आपको दिख रहा होगा और चौथा ऑप्शन थोड़ा नीचे है। पहले तीनों तीन तीनों ऑप्शन को पढ़िए। तो धन की पूजा से क्या अभिप्राय है, तीनों ऑप्शन पढ़ लिए होंगे। चौथे की तरफ बढ़ते हैं। तो चौथे ऑप्शन में है धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज़्यादा अच्छा होता है। यही ऑप्शन आपका प्रश्न बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे डी ऑप्शन सही होता है। दूसरे का बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न की तरफ। तीसरे प्रश्न में पूछा गया है कि गद्यांश के अनुसार संसार में किस तरह के उपयुक्त मनुष्य की पूजा होती है, ठीक है। तो कौन से मनुष्य हैं संसार में जिनकी पूजा की जाती है। ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा है, कमेंट करके आप लोग आंसर को देने का प्रयास करते रहेंगे। तो ऑप्शन अगर पढ़ते हैं चार नंबर, तो यहाँ निकल के जो आता है जो सच्चे मनुष्यत्व के लिए कार्य करता है उसी की जो है पूजा होती है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की तरफ। और चौथे प्रश्न में कहा गया है कि उपसर्ग का प्रयोग कहाँ पे होता है। ये जो शब्द होते हैं और जिनको मूल शब्द या धातु शब्द कहा जाता है उसके आदि में लगता है। आदि का तात्पर्य है कि पहले से, जैसे मूल शब्द लिखा है, जैसे सार लिखा है तो उसके पहले ये सार लिखा हुआ है तो उसके पहले अनु लगा देंगे तो अनुसार हो जाएगा, ठीक है। तो आदि का मतलब है कि जो पहले शब्द प्रयोग किया गया है उसको आदि कहते हैं, ठीक। और मध्य में अंत में तो कहा क्या होगा, इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा ये बताना है। चलिए तो यहाँ पे उपसर्ग का प्रयोग जो है पहले ही लगाते हैं। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर होगा। ये सही होने के साथ लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है। अच्छा प्रश्न है, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है ये बताना है। संकेतवाचक है, कारणवाचक है, परिणामवाचक है या फिर संबंधवाचक है।
तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो सही होगा ये कारण है, क्योंकि वह लाचार क्यों है? क्योंकि वह अंधा है। ठीक, तो यहाँ कारण है, इसका ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, कारणवाचक। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें विशेषण आपको ढूंढना है, कौन सा विशेषण है? गुणवाचक विशेषण है, संख्यावाचक विशेषण है, परिमाणवाचक विशेष विशेषण है या फिर सार्वनामिक विशेषण है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, कमेंट करके आप लोग बताएंगे। तो यहाँ पे बात करते हैं दूध की बात हो रही है, तो आधा लीटर दूध जो जो तरल पदार्थ होते हैं उनका जो है परिमाणवाचक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जिसमें सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भूदर्भ का संधि विच्छेद क्या होगा? संधि अगर करेंगे, इसको तोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? भूदर्भ। चलिए ऑप्शन आपके स्क्रीन पे चारों ऑप्शन दिख ही रहा है, कमेंट करके आप लोग बताने का प्रयास करें कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे जो सबसे अच्छा सही संधि विच्छेद होगा वो भू प्लस ऊर्ध्व, इसका ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, भूधर्व का जो ऑप्शन सही होगा वो बी ऑप्शन सही होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न में है, कर्म धाराय समास कौन सा नहीं है, इसमें ये बताना है। तीन कर्म धाराय समास के उदाहरण हैं, एक नहीं है तो उसी को ढूंढना है। जैसे नीलगाय हो गई, फिर प्रिय सखा हो गई, कृताकृत हो गई या फिर विद्याभ्यास हो गया। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सही होगा वो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि ये दीर्घ समास का उदाहरण है, स्वर समा स्वर संधि दीर्घ समास नहीं। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही होगा, विद्याभ्यास ये सही जो है नहीं है, बाकी सभी यहाँ पे सही है। ठीक, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, इस व्यंग्य संग्रह के व्यंग्यकार कौन से हैं? तो इसके जो ठिठुरता हुआ स्वतंत्र लिखा गया है यह किसके द्वारा जो है व्यंग्य की गई है? मैथिली शरण गुप्त के द्वारा, भवानी प्रसाद मिश्र के द्वारा, धर्मवीर भारती के द्वारा या फिर हरिवंश हरिशंकर परसाई के द्वारा। अच्छा प्रश्न है। बात करते हैं ठिठुरता हुआ गणतंत्र की, तो ये जो है हरिशंकर परसाई के द्वारा व्यंग्य की गई है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पानी पीकर जात पूछने का अर्थ क्या होगा? अनोखा काम करना, विपरीत काम करना, काम निकलने के बाद सोचना, आराम से विचार करना। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि इसका मुहावरे का अर्थ बताना है, तो पानी पीकर जात पूछने का तात्पर्य सबसे अच्छा सटीक जो यहाँ पे ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन सही होगा, काम निकलने के बाद सोचना। ठीक, यहाँ भी वैसे है, पानी पीकर जात पूछना। चलिए अगले प्रश्न के उत्तर को देखा जाए, कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा। तो यहाँ पे लड़का दौड़ता है, इस वाक्य में लड़का जो है ये किस प्रकार का संज्ञा का उदाहरण है? व्यक्तिवाचक है, जातिवाचक है, भाववाचक है या फिर समूहवाचक है।
तो देखते हैं, तो लड़का दौड़ता है, यहाँ पे लड़का जो है चाहे छोटा लड़का हो चाहे बड़ा लड़का हो चाहे मोटा हो चाहे पतला हो, लेकिन लड़का है तो ये जाति के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा बी, जातिवाचक संज्ञा यहाँ पे उदाहरण सही हो जाएगा। बी ऑप्शन सही होने के साथ अगले प्रश्न को लेते हैं। अगले प्रश्न में है विस्मय आस्था, विस्मय जो शब्द लिखा गया है ये किसका जो है अस्थायी भाव, किस अस्थायी, किस रस का अस्थायी भाव होता है? हास्य का होता है, शांत का होता है, अद्भुत का होता है या फिर बीभत्स का होता है। बारहवीं का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो विस्मय का जो अस्थायी भाव होगा वो अद्भुत रस का होगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। वहीं बात करते हैं शांत रस की, तो शांत रस का जो अस्थायी भाव होता है वो निर्वेद होता है। ठीक, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है वीरपुत्र को जन्म देने वाली के लिए एक शब्द बताना है। वीरांगना कहेंगे, पुत्रवती कहेंगे, वीर प्रसू कहेंगे या फिर वीर बहुरी कहेंगे। ऑप्शन कौन सा सही होगा? चलिए बताइए, जो वीर पुत्र को जन्म देती हैं उन माँ को, उनको क्या कहा जाएगा? तो यहाँ पे उसको वीर प्रसू के नाम से जाना जाता है एक शब्द में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, जो कि वीरपुत्र को जन्म देती हैं। सी सही हो जाएगा इसका। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है राम सीता से सुंदर है, तो इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो आप लोग को इसके जो है साठ याद होंगे, कर्ता नहीं कर्म को करण से। ठीक, तो बताइए से लगा हुआ है तो कौन सा आपका सही होगा? कर्ता नहीं कर्म को करण से अपादान के लिए से द्वारा भी कह सकते हैं। तो जो सुंदर है तो कौन सुंदर है? राम। यहाँ पे तुलना की जा रही है तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा वो बी ऑप्शन अपादान कारक आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे तुलना, असमानता, अलगाव जहाँ कहीं भी होता है वहाँ पे जो है अपादान कारक का वो उदाहरण होता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है तीन बेर खाती है वो तीन बेर खाती है, इसमें अलंकार बताना है। तीन बेर खाती है वह तीन बेर खाती है में अलंकार कौन सा होगा? अनुप्रास है, श्लेष है, यमक है, अन्योक्ति है। तो यहाँ पे ये अलंकार का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर जो है इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ और अगला प्रश्न जो है ये संस्कृत के प्रश्न है, इसको हम लोग स्किप करेंगे। ठीक है, आप लोग को अगर इसको सॉल्व करना है तो हमारे Telegram channel the master Prakash classes को फॉलो कर लीजिए, सर्च करके फॉलो कर लीजिए और वहाँ से सारे पीडीएफ को आप लोग प्राप्त करके सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, चलिए इंग्लिश के प्रश्नों को देख लेते हैं हम लोग। तो यहाँ पे छब्बीस से लेकर के तीस प्रश्न जो हैं वो आपकी गद्यांश के रूप में पैसेज लिखे गए हैं, इसको आप लोग पढ़िए, उसके बाद जो है ऑप्शन हम अभी उत्तर के ऑप्शन को बताएंगे। ठीक, चलिए पढ़ लिए होंगे, बढ़ते हैं आगे की तरफ। इसको भी पढ़ लिए होंगे और आगे बढ़ते हैं, उम्मीद है पढ़ लिए होंगे। आगे की तरफ बढ़ते हैं, थोड़ा तेज़ी के साथ चलते हैं और जो नहीं पढ़ पा रहे हैं वो वीडियो को रोक करके आराम से पढ़ सकते हैं। ठीक, चलिए छब्बीसवें नंबर के प्रश्न को देखते हैं। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा वो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें लिखा गया है the old man's childrens are, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा बी ऑल ग्रोन अप, ठीक, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, मिला लीजिएगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में पूछा गया है the old man was inconsolable, inconsolable because, उसके बाद फिर स्पेस है, फिर his wife that he loved her है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा बताइए कमेंट करके। बात करते हैं इसके आंसर की, तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा, ही नेवर टोल्ड। उसके बाद 28 नंबर पे चलेंगे तो ऑप्शन स्पेस है, उसके बाद रजिस्टर्ड, उसके बाद from leaving the graveside, option आपको बताना है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ओनली द ओल्ड मैन इसका राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन सही होगा। बढ़ेंगे उनतीसवें प्रश्न की तरफ, तो इसमें पूछा गया है कि स्पेस है, उसके बाद फिर खाली स्थान जो है यहाँ पे भरना है। Advise the old man to move on his life, तो यहाँ पे द क्लेर्जी, क्लेर्जी मैन भरा जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसमें आप लोग बताइए यहाँ पे जो स्पेस लिखा गया है क्या शब्द भरा जाएगा, ठीक। चलिए तीसरे का ऑप्शन नंबर पहला ही सही होगा, अफेक्टेड यहाँ पे भरा जाएगा, सी पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगले प्रश्न में यहाँ पे जो है करेक्ट प्रीपोजिशनल फ्रेज को यहाँ पे फिल करना है, जो खाली स्थान आपका छूटा हुआ है। आप लोग सेंटेंस पढ़िए और ऑप्शन को पढ़िए और बताइए कौन सा होगा। तो यहाँ पे बी ऑप्शन भरेंगे, माई मीन्स आप, ठीक, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में भी एरर बताना है, एरर कहाँ पे है, ऑप्शन सेंटेंस लिखा गया है, ये एरर आप लोग ढूंढिए और ऑप्शन नीचे लिखा गया है। यदि कोई एरर नहीं होता है तो डी ऑप्शन नो एरर के रूप में लगाना है। तो यहाँ पे पहले ही ऑप्शन में आपका, यानी पहले ही लाइन में गलत है, जो कि लिखा गया है they invited Jaya and I, तो यहाँ पे जो सही होगा they invited Jaya and I, ये है सही नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला ही आपका जो है सही हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट सही होगा इसका। यहाँ पे आई जो लिखा गया है, यहाँ पे आई नहीं लिखा जाएगा, आई पहले यहाँ जया के स्थान पे अगर होता तो आई लिखा जाता, यहाँ पे मी भरा जाएगा, ठीक, इसलिए ये गलत है, ठीक। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है फिल इन द ब्लैंक करना है, जो खाली स्थान है यहाँ पे भरना है। क्या भरा जाएगा, सही आर्टिकल कौन सा होगा, ए होगा, द होगा, एन होगा, या इसमें से कोई नहीं होगा। तो यहाँ पे द भरा जाएगा, ठीक, ये न्यूज़ की बात हो रही है तो यहाँ पे द न्यूज़ होगा। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है इसमें सही प्रीपोजिशन को यूज करना है। इवर है, एट है, सिंस है, फार है, क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पे फार सिक्स भरा जाएगा। ऑप्शन नंबर जो है, कहीं भी जो समय के साथ जो लिखा जाता है, जो निश्चित नहीं होता है, उसके साथ फॉर का लगाया जाता है, फॉर नहीं लगाया जाता है, जानते ही हैं। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। थर्टी फाइव का ऑप्शन जो है यहाँ पे करेक्ट सिनोनिम्स को ढूंढना है। तो जो ऑप्शन ये शब्द जो लिखा गया है इसका सही सिनोनिम क्या होगा, पर्यायवाची जिसको हिंदी में कहते हैं। तो यहाँ पे कार्प्स ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा जो कि सिनोनिम है। चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। थर्टी सिक्स क्वेश्चन को देखते हैं। जो कंप्लीट सेंटेंस को बनाए वो शब्द भरना है यहाँ पे स्पेस पे जो खाली जगह है, तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा आप लोग को बताना है। कमेंट करके आप लोग जवाब देते रहेंगे। तो यहाँ पे ये आपका पहला ऑप्शन जो स्टम्बल्ड लिखा गया है इसको यहाँ पे फिल करेंगे तो ये कंप्लीट सेंटेंस हो जाएगा। ठीक, तो ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का स्टम्बल राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे थर्टी सेवन की तरफ। थर्टी सेवन में कौन सा ऑप्शन सही होता है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे जो यहाँ पे लिखा गया है, जो अंडरलाइन किया गया है स्टोलन द सोर्स, तो इस पे सही क्या होगा इसका? तो यहाँ पे जो सही होगा ये on everybody's price, option number D इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, थर्टी से एट की तरफ। तो इसमें भी फिल करना है जो खाली स्थान है और यहाँ पे सही सिचुएशन के अनुसार जो एडवर्ब होगा वो भरना है, जैसे कि nearly, always, enough, none of these. चलिए देखते हैं कौन सा ऑप्शन थर्टी एट का सही होगा। तो यहाँ पे पहला ही नियरली राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ जो भरा जाएगा। ठीक, तो ऑप्शन नंबर इसका पहला ही राइट आंसर होगा। इसी के साथ लेते हैं थर्टी नाइन को। थर्टी नाइन में लिखा गया है who wrote the satanic verses. चलिए थर्टी नाइन का ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा सलमान रश्दी, ऑप्शन नंबर जो है बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। ठीक है, तो इसके लेखक जो हैं वो सलमान रश्दी हैं, ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है करेक्ट फिगर ऑफ स्पीच को ढूंढना है। जैसे कि ये जो लाइन लिखी गई है, सेंटेंस लिखा गया है the wind lies asleep in the arms of dawn, तो यहाँ पे मेटाफर है, हाइपरबोल है, पर्सोनिफिकेशन है या फिर ऑक्सीमोरॉन है। चालीस नंबर का ऑप्शन नंबर जो सही होगा यहाँ पे पर्सोनिफिकेशन का ये जो है part of figure of speech है, ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है जो कि साइंस के प्रश्नों से लिया गया है। चलिए देखते हैं इसके प्रश्नों को भी कवर करते हैं। तो पहला ही प्रश्न जिसमें पूछा गया है थोड़ा बड़ा कर दें, चलिए दिख रहा होगा। एक बम चांद पर विस्फोटित होता है, पृथ्वी पर इसकी ध्वनि सुनाई देगी, तो 20 मिनट बाद सुनाई देगी, 2 घंटे 20 मिनट बाद सुनाई देगी, 3.7 घंटे बाद सुनाई देगी, या फिर विस्फोट की ध्वनि सुनाई ही नहीं देगी। चलिए देखते हैं क्या होता है यदि कोई बम अगर चांद पे फटता है या विस्फोट होता है तो। तो यहाँ पे बात करते हैं ध्वनि सुनने की, तो यहाँ पे जो है वहाँ पे निर्वात है, चांद पे जो है वहाँ निर्वात है। सभी लोग को निर्वात का तात्पर्य है कि वहाँ पे कोई भी हवा या कोई भी गैस नहीं है, तो यहाँ पे निर्वात में आवाज़ जो है नहीं आती है, क्योंकि आवाज़ को आने के लिए कोई ना कोई माध्यम की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, विस्फोट की ध्वनि कभी जो है सुनाई ही नहीं देगी। ठीक, डी ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी आदर्श गैस के कणों की औसत गति, गतिज ऊर्जा जो है किसके समानुपाती होती है? कणों के वेग के, या फिर कणों के द्रव्यमान के, या फिर गैस के विशुद्ध तापमान के, या फिर वातावरण के तापमान के। तो 42 का ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा, चलिए देखते हैं। तो सी ऑप्शन यहाँ पे गैस के विशुद्ध तापमान के जो है अनुक्रमानुपाती होती है, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एक गोला, पहले प्रश्न को पढ़ लेते हैं उसके बाद ऑप्शन को पढ़ते हैं। ठीक, चलिए, क्योंकि अभी ऑप्शन दिखाएंगे तो प्रश्न नहीं दिखेगा, प्रश्न दिखाएंगे तो या तो छोटा कर दें। चलिए, उम्मीद है कि दिख रहा होगा आप। चलिए देखते हैं, प्रश्न में पूछा गया है कि एक गोला समान ऊंचाई से दो भिन्न अवनत सतहों पर भिन्न कणों से लुढ़कते हुए नीचे की ओर आता है, तो यह ऐसा क्यों करता है? किस मतलब किस नियम से करता है? समान समय में करता है या फिर समान गति के साथ करता है। फिर अगला है समान समय में और समान गति के साथ करेगा। अगला है समय समान समय के साथ करेगा। 43 का ऑप्शन नंबर जो सही होगा यहाँ पे बी ऑप्शन सही होगा। यहाँ पे समान गति के साथ ये जो है लुढ़कना शुरू करेगा। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न पे प्रश्न का राइट आंसर होगा। लेते हैं अगला प्रश्न, और अगले प्रश्न में है कि जो पूछा गया है कि किसमें हाइड्रोजन बंध उपस्थित नहीं होता है। मीथेन है और उसके बाद जल है, फिर एन एच थ्री है, उसके बाद एच सी ओ ओ एच है। तो कौन सा इसमें जिसमें हाइड्रोजन बंध उपस्थित नहीं है, कौन सा है? तो यहाँ पे मीथेन जो है ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, इसमें हाइड्रोजन बंध उपस्थित नहीं है, पहला ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए सही होने के साथ लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, किसके आयनन विभव जो है सबसे कम होगा? यहाँ पे जैसे नाइट्रोजन का होगा, कैडमियम का होगा, आर्सेनिक का होगा, या फिर ऑक्सीजन का होगा।
बात करते हैं सीजीएम, अच्छा ये सीजीएम है, कैडमियम नहीं सीजीएम है, ठीक। तो सीजीएम जो लिखा गया है यहाँ पे परमाणु बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन जो होते हैं नाभिक से सबसे अधिक दूरी पर स्थापित होते हैं, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ठीक। तो यहाँ पे सबसे कम जो है आयनन विभव जो होगा वो, अ, सीजीएम का होगा, ऑप्शन नंबर जो है इसका बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, आधुनिक आवर्त सारणी में किसका स्थान उचित रूप से व्यवस्थित नहीं है? अक्रिय गैसों का, अंतः संक्रमण तत्वों का, संक्रमण तत्वों का या फिर फ्लोरीन का। तो बात करते हैं आवर्त सारणी की। आवर्त सारणी में जो स्थान व्यवस्थित नहीं की गई है वो स्थान है अंतः संक्रमण तत्वों का, ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, जो कल कपलिंग होते हैं जिसको युग्मनज युग्मन के नाम से जाना जाता है तथा विकर्षण रिपल्सन के नाम से भी जाना जाता है इनको, ये दोनों किसकी अवस्थाएँ हैं? तो ये जो अवस्थाएँ हैं ये लिंकेज की अवस्थाएँ हैं। पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगले प्रश्न में है आरएनए में थायमिन के स्थान पर क्या उपस्थित होता है? एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, यूरेसिन होता है, साइटोसिन होता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, नोटबुक में इसको नोट कर लेंगे आप लोग, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और पूछा भी जा सकता है, ठीक। चलिए बताइए आप लोग कौन सा इसका ऑप्शन सही होगा। तो आरएनए में जो थायमिन के स्थान पर उपस्थित होता है उसको यूरिसिन, यूरेसिन के नाम से जानते हैं। सी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कौन चिकित्सा के जनक के रूप में जाना जाता है? चिकित्सा के रूप में जाने जाने वाले जो हमारे वैज्ञानिक हैं या चिकित्सक हैं वो हैं आपके Hippocrates. Crates, option number B Hippocrates option right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है, थम सन, थाइमस ग्रंथि, एक मिनट, थाइमस ग्रंथि से स्रावित हार्मोन का क्या नाम है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, थायरॉक्सिन है, ऑक्सी, ऑक्सिन है या फिर साइटोकाइनिन है या फिर थाइमोसिन है। पचास नंबर का कौन सा ऑप्शन सही होगा? जो थाइमस ग्रंथि से स्रावित हार्मोन होता है वो थाइसो, थाइमोसिन होता है। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न जो है ये गणित के प्रश्नों से लिया गया है। आप लोग को अगर गणित के प्रश्नों को सॉल्व करना है हम लोग इसको स्किप करेंगे, ठीक है। और अगर आप लोग को सॉल्व करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल पहले ही बता चुके हैं, फिर दोबारा रिपीट कर दे रहे हैं कि टेलीग्राम चैनल को सर्च करके फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम का टेलीग्राम चैनल का नाम है the master Prakash classes. वहाँ से इस सभी प्रश्न एक सौ डेढ़ सौ प्रश्नों के जो प्रैक्टिस सेट हम लोग सॉल्व कर रहे हैं इसका पीडीएफ आपको वहाँ से मिल जाएगा और आप लोग उसको आराम से बैठ के सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न जो पोर्शन लिया गया है वो है आपका ये पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन का। तो इसमें प्रश्नों को देखेंगे हम लोग। तो पहला ही प्रश्न इसका जो है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? अच्छा प्रश्न है, आप लोग बताएंगे। सारनाथ में हुआ था, लुम्बिनी में हुआ था, या फिर कुंडल ग्राम में या तथा वैशाली में हुआ था, या फिर नालंदा में हुआ था। सेवेंटी वन का ऑप्शन कौन सा सही होगा ये बताना है। चलिए बताइए आप लोग। तो बात करते हैं महावीर के जन्म की। तो इनका जन्म जो हुआ था वो हुआ था आपके कुंडल ग्राम में, यानी कि वैशाली में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा, कुंडल ग्राम। कहीं कहीं वैशाली मिल जाता है, कहीं कहीं कुंडल ग्राम मिलता है, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ध्यान रखिएगा दोनों, सी इसका राइट आंसर होगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगले प्रश्न में है, किस मुगल सम्राट ने सर्वप्रथम मराठों को उमरा वर्ग में सम्मिलित किया था? औरंगजेब ने किया था, शाहजहां ने किया था, जहांगीर ने किया था, बहादुर शाह प्रथम ने किया था। तो सेवेंटी टू, तो ये जो किया गया था मराठों को उमरा वर्ग में जो सम्मिलित किए गए थे ये जहांगीर के द्वारा किया गया था। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, ये मुगल सम्राट थे, ठीक। अगला प्रश्न है, किसने बंगाल के विभाजन को निरस्त किया था? Lord Chelmsford, Lord Curzon, Lord Minto, Lord Hardinge. तो बंगाल विभाजन को जिसने रद्द किया था वे हमारे लॉर्ड हार्डिंग। ऑप्शन नंबर जो है इसका जो है डी ऑप्शन सही होगा। और अगर बात करते हैं विभाजन में कौन शामिल था तो वो लॉर्ड कर्जन शामिल था, ठीक। इसके समय में जो है बंगाल विभाजन हुआ था और इसके समय में निरस्त कर दिया गया था। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, दोनों याद कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगले प्रश्न में है, कौन सा राज्य समुद्री उत्पादों जिसको सी प्रोडक्ट्स के नाम से जाना जाता है का सबसे बड़ा उत्पादक है? तमिलनाडु है, केरल है, गुजरात है, उड़ीसा है। तो यहाँ पे आपका केरल जो है ये आपका राज्य जो है समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य माना जाता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, एलिफेंटा जलप्रपात कहाँ पे स्थित है? मणिपुर में। ये क्या है ऑप्शन तो बा लिखा गया है, चलिए छोड़िए इसको, छोड़ देते, तीनों को देखते हैं। मेघालय में, मिजोरम में। तो ये आपका एलिफेंटा जलप्रपात जो स्थित है ये मेघालय में स्थित है। ऑप्शन नंबर इसका जो है सी राइट आंसर होगा। मेघालय में जो इसकी राजधानी है शिलांग, उसी के निकट स्थित है, ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, संसार का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, आर्कटिक महासागर या अंध महासागर? आप लोग कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा।
तो यहाँ पे ये आर्कटिक सागर जो लिखा गया है सी ऑप्शन में, ये सबसे छोटा महासागर है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। सबसे बड़े सागर की बात करते हैं तो आपका प्रशांत महासागर जो है ये सबसे बड़ा सागर है। ठीक, चलिए ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा प्रशांत है, सबसे छोटा आर्कटिक है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आर्की आर्कियलगो का आशय क्या है? तो आर्कियलगो का जो आशय है पठार है, द्वीप है, झील है, पर्वत है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ये इसका जो आशय होता है या तात्पर्य है, इसका जो अर्थ होता है वो द्वीप होता है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, लोकसभा के पहले आम चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ पैंतीस में या फिर उन्नीस सौ पचास में? यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन संविधान के थोड़े प्रश्न आ गए हैं। चलिए बताइए, सबसे पहले जो लोकसभा का चुनाव हुआ था वो कब हुआ था? तो ये आपके लोकसभा का सबसे पहला जो चुनाव हुआ था ये उन्नीस सौ इक्यावन बावन में हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही उन्नीस सौ बावन राइट आंसर होगा। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत में नागरिकता प्राप्त करने का नियम कौन बनाता है? राष्ट्रपति, राज्यपाल, मुख्य चुनाव आयुक्त या फिर प्रधानमंत्री? तो यहाँ पे बात करते हैं, भारत के नागरिकता प्राप्त करने का नियम जो बनाया जाता है ये संसद के द्वारा बनाए जाते हैं, यानी जो है अनुमोदित होते हैं। होने के बाद जो है राष्ट्रपति इस पर हस्ताक्षर जब कर देता है, यानी इसको फाइनल कर देता है, तब जाके जो है नागरिकता प्राप्त हो जाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सही होगा वो राष्ट्रपति सही हो जाएगा, कि सांसद अगर लिखा होता तो सांसद सही होता। ठीक, तो यहाँ पे ऑप्शन पहला ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, लंदन स्टॉक मार्केट के स्टॉक मार्केट इंडेक्स को क्या कहा जाता है? फुटसी कहा जाता है, सेंसेक्स कहा जाता है, निफ्टी कहा जाता है या फिर पुलिस कहा जाता है? यहाँ पे बात की जा रही है लंदन स्टॉक मार्केट की। ध्यान दीजिएगा, आप लोग बताइए कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो यहाँ पे उसको लंदन में फुटसी के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका जो सही होगा वो पहला ही ए ऑप्शन सही हो जाएगा। जबकि अपने भारत का जो है वो मुंबई में है और उसको सेंसेक्स के नाम से जाना जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक, और इसका स्टॉक मार्केट जो है उसको निफ्टी नेशनल स्टॉक मार्केट के नाम से जो है सूचकांक के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सही हो जाएगा इस प्रश्न का पहला ही सही होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है शिक्षण कौशल। बात करते हैं शिक्षण कौशल के प्रश्नों की। तो यहाँ पे पहला प्रश्न इसका जो लिखा गया है यानी इक्यावन नंबर का प्रश्न, इसमें पूछा गया है कि कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए सबसे अधिक प्रभावशाली उपाय क्या होगा। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, कमेंट करके आप लोग आंसर दें इक्यावन का।
यदि कक्षा में किसी अध्यापक को अनुशासन बनाए रखना है तो सबसे अच्छा प्रभावशाली तरीका जो होगा इसका ये होगा कि शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बना दे, तो ऑप्शन जो है इसका भी राइट आंसर होगा। इससे बच्चे के जो है मन पढ़ाई में लगा रहेगा और शांतिपूर्वक वो क्लास को अटेंड करेंगे, यानी लेंगे, ठीक। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किसी शिक्षक को यदि लगता यह लगता है कि उसका एक विद्यार्थी जो पहले विषय वस्तु को भली भांति सीख रहा था, पहले सीख रहा था, लेकिन उसमें स्थिरता जो है आ गई है, शिक्षक को इससे क्या मान लेना चाहिए? चलिए ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे जो सही होगा, शिक्षक को जो लगता है या मानना चाहिए उसे मानना चाहिए कि सीखने की प्रक्रिया की स्वाभाविकता स्थिर मानना चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका पहला ही राइट आंसर हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न जो है ये इसमें पूछा, थोड़ा आप बड़ा कर देते हैं क्योंकि नहीं दिखेगा नहीं। अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षक के लिए कठिन है। क्यों कठिन है? चलिए देखते हैं ऑप्शन को। दिख रहा होगा ऑप्शन आप लोग को, कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा। तो ये जो कठिन है ये तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते, यही ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न को आप लोग पढ़ ही लिए होंगे और ऑप्शन ये पहला ही इसका राइट आंसर होगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कौन सा शिक्षण का पूर्व निर्धारित स्तर नहीं है? स्मरण है, बोध है, परावर्तित है या फिर विभेदीकरण है। पूर्व पूर्व निर्धारण स्तर की बात किया जा रहा है यहाँ पे, जो नहीं है ये भी ध्यान देना है। तो यहाँ पे पहला ही ये स्मरण जो होता है ये निर्धारित नहीं होता, ऑप्शन नंबर इसका पहला राइट आंसर होगा स्मरण। 85 नंबर में पूछा गया है कि किसी विद्यालय में छात्र शिक्षक के कार्यों के प्रतिफल कहे जाते हैं, वे ऐसे शिक्षक से सबसे अधिक हानिकारक तरीके से प्रभावित रहते हैं जो शिक्षक किस प्रकार के होते हैं या किस टाइप के होते हैं। चलिए दिख रहा होगा ऑप्शन आपको। तो यहाँ पे संवेगात्मक अस्थिरता एवं दुर्बल चरित्र वाले जो होते हैं उन वो ठीक है, इस टाइप के जो होते हैं वही शिक्षक होते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, प्राथमिक विद्यालय के स्तर पर सबसे अधिक शिक्षक महिलाएँ होनी चाहिए। तो ऐसा क्यों है कि प्राथमिक स्तर से जो होते हैं उसमें सबसे अधिक महिलाएँ होनी चाहिए, ऐसा क्यों है? चलिए देखते हैं ऑप्शन को, तो हमको पता चल जाएगा। तो 86 में ऑप्शन नंबर जो डी लिखा गया है ये सही है। महिलाएँ इसलिए होनी चाहिए क्योंकि ये बच्चों से प्यार और स्नेह में से व्यवहार कर सकती हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न है, अधिगम नियोग्यता वाले शिक्षार्थियों द्वारा एक पूर्ण और उत्पादक जीवन जीने के अवसरों को बढ़ाने का सबसे सही तरीका कौन सा है? चलिए ऑप्शन को देखते हैं। थोड़ा दूर दूर हो गया है ऑप्शन, इसलिए दिक्कत हो रही है। उम्मीद है कि दिख रहा होगा चारों ऑप्शन। बताइए कमेंट करके कौन सा होगा।
तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका इस प्रश्न का राइट आंसर, जो कि विविध कौशलों और युक्तियों को शिक्षण कर, शिक्षण करना जिसे सभी संदर्भ में लागू किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, और अगले प्रश्न में पूछा गया है, यदि एक विद्यार्थी कक्षा में भाग लेने से संकोच करता है तो आपको क्या करना चाहिए? यदि आप एक शिक्षक के रूप में हैं तो आप उस समय क्या करेंगे जब कोई भी विद्यार्थी कक्षा में भाग नहीं ले सकता या संकोच कर रहा है, यानी कि विद्यालय आने से संकोच कर रहा है, तो आप एक अध्यापक के रूप में हैं तो आपको करना चाहिए कि उससे केवल तब प्रश्न पूछेंगे जब वह उसके उत्तर देने के लिए उत्साहित हो, अन्यथा उससे कोई डिस्टर्बेंसेस नहीं करेंगे, अन्यथा वो स्कूल आना बंद कर देगा। ठीक, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, जब एक शिक्षिका दृष्टिबाधित शिक्षार्थियों को कक्षा के अन्य शिक्षार्थियों के साथ सामूहिक गतिविधियों में शामिल करती है तो वो किस स्तर का या क्या कर रही है ये बताना है। चलिए देखते हैं ऑप्शन कौन सा सही होगा 89 का। तो यहाँ पे जब एक दृष्टिबाधित बालक को शिक्षार्थी को शिक्षक सभी के साथ कक्षा में सामूहिक गतिविधि में शामिल कर रही है तो वो जो है समावेशी शिक्षा की भावना के अनुसार कार्य कर रही है। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। और समावेशी शिक्षा के अंतर्गत ये कहा गया है कि सभी बालक जो हैं एक समान होते हैं। ठीक, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए, मतलब कि चाहे वो दृष्टिबाधित हों चाहे वो मूकबाधित हों, किसी प्रकार से भी उनको एक साथ बैठाकर जो है शिक्षा देनी चाहिए। ये जो है समावेशी शिक्षा के अंतर्गत कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, स्वाध्याय की आदत आप छात्रों में किस प्रकार विकसित कर सकते हैं, ये बताना है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे है, कौन सा ऑप्शन सही होगा। 90 का बात करते हैं स्वाध्याय, स्वाध्याय की। तो स्वाध्याय जो होता है ये नवीन साहित्य उप-, उपलब्ध करा के जो है आप इसको विकसित कर सकते हैं या एक अध्यापक इसको विकसित कर सकता है। तो पहला ही इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है बाल मनोविज्ञान के प्रश्नों के। तो यहाँ पे बाल मनोविज्ञान के भी प्रश्नों को हम लोग देखेंगे। तो पहला प्रश्न जिसका है, 16 वर्षीय नीरज अपने आप से पृथक स्वनियंत्रित व्यक्तियों की व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, तो वह किस वह विकसित कर रहा है, क्या चीज़ विकसित कर रहा है, चलिए देखते हैं। नियमों के प्रति घृणा का, स्वतायत का, किशोरावस्था या फिर अक-, किशोरावस्था अकड़पन का, फिर परि-, या फिर परिपक्वता का। तो इस पे ऑप्शन जो सही होगा पहला ही ऑप्शन आप, अ, पहला कह रहे हैं बी ऑप्शन स्वायत्तता का जो है ये यहाँ पे विकसित होने का पालन कर रहा है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा स्वायत्तता। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, कौन सा कारक बालक के व्यक्तित्व विकास को प्रभावित करता है? अनुवांशिकता है, भौतिक वातावरण है, सामाजिक वातावरण है या सभी हैं? तो यहाँ पे सभी सही हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी राइट आंसर होगा। अनुवांशिकता तो होगा ही, वातावरण भी होगा, चाहे वो भौतिक हो चाहे सामाजिक हो, ठीक। तो डी ऑप्शन इसका उपरोक्त सभी सही होगा। लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, बच्चों की झूठ बोलने की आदत को सुधार सकते हैं, तो किस तरह से इसको सुधारा जा सकता है? ऑप्शन पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे सच बोलने वाले बच्चों को परितो परितोषित देकर जो है सुधारा जा सकता है, जो बच्चे झूठ बोल रहे हैं। ऑप्शन नंबर डी, जैसे कि जो सच बच्चा बोल रहा है उसको आप जो है परिशोधित कर देंगे या जो है उसको अच्छे शाबाशी देंगे, तो अगला जो झूठ बोलने वाला बच्चा है वो भी सोचेगा मैं झूठ ना बोलूँ, जिससे हमको भी जो है शाबाशी मिले, ठीक। चलिए लेते हैं 94 को। इसमें पूछा गया है कि थॉर्नडाइक का कौन सा नियम सीखने के पुरस् सीखने में पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है? तत्परता का नियम है, प्रभाव का नियम है, अभ्यास का नियम है या उपयुक्त सभी है? बहुत अच्छा प्रश्न है। थॉर्नडाइक के द्वारा जो है बहुत अच्छा नियम दिया गया है, जो कि तीन नियम इनके द्वारा दिया गया है, तीनों नियम यहाँ पे लिखे गए हैं, ठीक। तो यहाँ पे प्रभाव का नियम जो होता है ये आपका पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है। बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, स्टेनले हॉल के अनुसार अधिक तनाव और तूफान की अवस्था किसे माना गया है? प्रौढ़ावस्था को माना गया है, बाल्यावस्था को माना गया है, किशोरावस्था को माना गया है या फिर शैशवावस्था को माना गया है? तो तनाव और तूफान की अवस्था जो होती है ये तो सबको मालूम ही है, बट यहाँ पे देखना है कि स्टेनले हॉल के द्वारा कौन सी मानी गई है, यही बताना है। तो यहाँ पे ये किशोरावस्था को इन्होंने माना है कि जो है ये अवस्था तनाव और तूफानी अवस्था होती है। ऑप्शन नंबर जो है इसका सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, किसका विकास किशोरों में नहीं होता है? अहम केंद्रता का, अभिरुचियाँ का, तर्कशक्ति का, फिर या फिर प्रेरणा की योग्यता का। तो विकास जो किशोरावस्था में नहीं होती है, नहीं ध्यान देना है, वो विकास है आपका अहम केंद्रता का। पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है जो रचना रचनात्मक उत्तरों के लिए क्या होना चाहिए? मुक्त उत्तरीय प्रश्न होने चाहिए, तथ्यपरक होने चाहिए। 97 में सभी ऑप्शन आप लोग पढ़िए और ऑप्शन बताइए कौन सा सही होगा। तो यहाँ पे पहला ही ऑप्शन सही होगा जो कि रचनात्मक उत्तरों के लिए होना चाहिए, जो कि मुक्त उत्तरीय प्रश्न होनी चाहिए। ऑप्शन नंबर इसका जो है पहला ही राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, समस्यात्मक बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाने हेतु आप क्या प्रयास करेंगे? एक मिनट, चलिए ऑप्शन दिख रहा होगा। तो उसमें जो परिवर्तन करने का प्रयास किया जाएगा वो बालक के वातावरण और दृष्टिकोण में परिवर्तन लाने का प्रयास करेंगे। पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा और सभी पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। चलिए लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, कौन सा विशिष्ट बालकों का प्रकार नहीं माना जाता है? ऑप्शन तो विशिष्ट बालक सभी होते हैं अपने आप में, लेकिन यहाँ पे क्या नहीं है या जिसे नहीं माना जाता है उसको देखते हैं। तो जो साधन संपन्न बालक होता है, डी ऑप्शन यहाँ साधन संपन्न बालक जो होता है उसको जो है कह सकते हैं विशिष्ट बालक के अंतर्गत ये नहीं आएगा। ठीक, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, अधिगमकर्ता में बढ़ते हुए क्रोध को रोकने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो यहाँ पे अधिगमकर्ता बात करते हैं बालक की, तो बालक के दिन प्रतिदिन के मामलों में अध्यापक द्वारा हस्तक्षेप न करके बालक के बढ़ते हुए क्रोध को रोका जा सकता है। तो ये अधिगमकर्ता जो है यहाँ पे आपका बालक हो जाएगा, शिक्षार्थी हो जाएंगे। ठीक है, तो उनको क्रोध, उनके क्रोध को रोकना है तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर, जो कि बालक के दिन प्रतिदिन के मामलों को कोई हस्तक्षेप न करे, इसका बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सामान्य ज्ञान एवं समसामयिक घटनाएं, करंट अफेयर के प्रश्न भी देखने के लिए आपको मिलेंगे और यहाँ पे तीस प्रश्नों को हम लोग कवर करेंगे इसके सम। ठीक है, तो पहला प्रश्न है और यहाँ पे थोड़ा तेजी के साथ चलेंगे। पहला प्रश्न है यानी एक सौ एक नंबर का, नदी में किस राज्य सर नदी में किस राज्य सरकार ने ज्ञान कार्यकर्ताओं का समर्थन के राज्य में नौकरी की संभावनाओं को बढ़ावा देने हेतु नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत की है? तो नॉलेज इकोनॉमी मिशन की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया है ये बताना है। चलिए ऑप्शन आपको दिखा देते हैं, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश या फिर केरल। तो यहाँ पे ये केरल सरकार के द्वारा किया गया है। यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा डी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में दिहिंग पटकई, तो दहिंग पटकई वन्य जीव अभ्यारण्य को किस राज्य का राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया है? तो सी ऑप्शन असम का ये राष्ट्रीय उद्यान है और इसी को ही राष्ट्रीय उद्यान राज्य का घोषित किया गया है। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे एक सौ तीन नंबर पे, तो किस मंत्रालय द्वारा पोषित सुरक्षा के उद्देश्य से आहार क्रांति मिशन की शुरुआत की गई है? तो यहाँ पे देखिए आहार क्रांति मिशन की शुरुआत जो की गई है यह किस पोषण सुरक्षा का उद्देश्य है और यह किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है ये बताना है। तो ये स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा इसको शुरू की गई है। ऑप्शन नंबर पहला ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय कंपनी वासमंदुंग ने हंड्रेड प्रतिशत जो है नवीनीकरणीय ऊर्जा के लक्ष्य की प्राप्ति हेतु किसके साथ समझौता किया है? अच्छा प्रश्न, चलिए बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा एक सौ चार का। तो यहाँ से ये फेसबुक के साथ समझौता किया गया है, बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का पहला vertical tower forest tower forest माना मानव फॉरेस्टा कहाँ बनाया जा रहा है? देहरादून, भोपाल, मुंबई, बेंगलुरु।
तो ये जो बनाया जा रहा है बेंगलुरु में बनाया जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, बालिकाओं को सशक्त करने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार ने राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर पंख अभियान की शुरुआत की है? अच्छा प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा, पंख अभियान की शुरुआत किस राज्य सरकार के द्वारा बालिकाओं के लिए किया गया है? तो 106 का ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है पंख अभियान। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, मध्य प्रदेश। अगला प्रश्न है, इसमें कहा गया है कि दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस में 22 मार्च को जो जल दिवस मनाया गया उसकी थीम क्या रही? तो 2021 में जो जल दिवस मनाया गया उसकी थीम वेलविंग वाटर रही। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित की गई पुस्तक गदबू जिम दजंग छंगप वंदसे के लेखक कौन? ये कौन सी पुस्तक है भाई? चलिए देखते हैं इसके लेखक कौन है। ये नाम संस्कृत में लिखा हुआ जैसे लग रहा है। चलिए इसके लेखक चारों ऑप्शन दिख रहा है, कौन सा होगा? तो यहाँ पे आर एस एन सिंह इसके लेखक हैं। यहाँ पे ऑप्शन नंबर इसका डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पर्यटक को बढ़ावा देने के उद्देश्य से देश का पहला स्की पार्क, स्काई पार्क यहाँ होना चाहिए, इसकी लिखा गया, ठीक है। स्काई पार्क किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया गया है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख या फिर जम्मू कश्मीर। तो यहाँ पे पहला ही आपका जो सही होगा, पहला ही ऑप्शन हिमाचल प्रदेश इसका राइट आंसर होगा, जहाँ पे स्काई पार्क की स्थापना किया जा रहा है। ऑप्शन फर्स्ट सही होने के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न के तरफ। अगला प्रश्न है, 23 मार्च 2021 को भारत ने किस देश के साथ जल संसाधन के क्षेत्र में समझौता किया? Bangladesh, Japan, Myanmar, Finland. Option ये सभी आपके स्क्रीन पे हैं। तो यहाँ पे जापान के द्वारा जो 2021 में समझौता किया गया है वो जल संसाधन के क्षेत्र में समझौता किया गया है। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर होगा, जापान। अगला प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किसे बैटन ऑफ ऑनर के नाम से सम्मानित किया गया है? यहाँ पे बैटन ऑफ ऑनर के नाम से सम्मानित किए जाने वाले कौन हैं? आशा भोसले हैं, नरेंद्र मोदी हैं, किरण बेदी हैं या फिर अगला है सचिन तेंदुलकर। तो ये किरण बेदी को सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, बैटन ऑफ द ऑनर के नाम से किया गया है। अगला प्रश्न है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी द्वारा किस महासागर में पहली बार जीनोम मैपिंग परियोजना की शुभारंभ किया गया, शुरुआत की गई है, ये बताना है। तो वो है आपका जो महासागर है वो हिंद महासागर है। ऑप्शन पहला है हिंद महासागर में इसकी शुरुआत की गई है इस परियोजना की, पहला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, आदिवासियों के आजीविका हेतु शुरू की गई वन धन योजना को लागू करने में किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया गया है? तो छत्तीसगढ़ है, मिजोरम है, मणिपुर है या फिर ओडिशा है।
तो बात करते हैं आदिवासियों की। तो आदिवासियों के लिए जो आजीविका हेतु वन धन योजना की ये शुभारंभ किया गया है वो राज्य है आपका मणिपुर। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मणिपुर। अगला प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने खाद्य सुरक्षा के लाभार्थियों की सुरक्षा में विस्तार के लिए किस ऐप को लॉन्च किया है? मेरा अधिकार, मेरा राशन, खाद्य सारथी या फिर ई संपदा। तो यहाँ पे ऑप्शन जो सही होगा मेरा राशन ही इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। एक मिनट, क्या हो रहा है? तो बी ऑप्शन मेरा राशन यहाँ पे राइट आंसर होगा एक सौ चौदह नंबर का। इसी के साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स 2.0 2020 में किस राज्य के को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? बात करते हैं नीति आयोग की स्थापना की, तो इसका पहले नाम जो हुआ करता था इसका नाम था योजना आयोग। इसका नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है। एक जनवरी 2015 को इसका नाम बदल दिया गया है। ठीक, तो इसके अनुसार जो प्रथम स्थान राज्य को प्राप्त हुआ है उस राज्य का नाम है कर्नाटक। ऑप्शन नंबर पहला इसका कर्नाटक राइट आंसर होगा ए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगले प्रश्न में है, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार देश के 112 सबसे प्रदूषित स्थलों में किसे प्रथम स्थान मिला है? पहला है दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार या फिर उड़ीसा। चलिए ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे उड़ीसा को जो है 112 में सबसे प्रदूषित स्थलों में रखा गया है, उड़ीसा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला बोर्ड, और ये जो रखा गया है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा रखा गया है, जो कि भारत की प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड कंपनी है, जो है एजेंसी है। ठीक, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन किया गया है? काला नमक चावल पश्चिम बंगाल का है, उत्तर प्रदेश का है, छत्तीसगढ़ का है या फिर उड़ीसा का है? तो ये है उत्तर प्रदेश का। ठीक, तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर होगा उत्तर प्रदेश। एक मिनट, उत्तर प्रदेश में ही का काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? बहुत अच्छा प्रश्न है। और बात करते हैं ये अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की, तो ये एक इकलौता मात्र अंतर्राष्ट्रीय संगठन है या गठबंधन है जो अपने भारत में इसका मुख्यालय है और वो हरियाणा के गुरुग्राम में इसका मुख्यालय है, ये भी ध्यान रखिएगा। वर्तमान में इसके जो सदस्य हैं वो 102 सदस्य इसमें शामिल हो गए हैं। सौवां सदस्य जो है वो अमेरिका है, 102 और 101 और दो सदस्य दो एक साथ जुड़े हैं, उनको आप लोग कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं कि उनके क्या नाम है। ठीक, चलिए लेते हैं इसके आप प्रश्न को कौन सा सही ऑप्शन है। तो यहाँ पे अजय माथुर को जो है इसका महानिदेशक नियुक्त किया गया है। बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहे भाविना पटेल का संबंध किस खेल से है?
तो भाविना पटेल का जो संबंध है वो पैरा टेनिस टेबल टेनिस से संबंध है। ऑप्शन नंबर पहला इसका ए राइट आंसर होगा। बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क किस राज्य में लगाया जा रहा है? तो सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क जो स्थापित किया जा रहा है वो राज्य है आपका तेलंगाना। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। बी ऑप्शन सही होने के साथ अगला प्रश्न है 112 नंबर का, माफ कीजिए 121 नंबर का। इसमें पूछा गया किसानों की आय को दोगुना करने के लिए के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा किसान कल्याण मिशन की शुरुआत की गई है? अच्छा प्रश्न है। तो किसान कल्याण मिशन योजना की जो शुरुआत किया गया है वो सरकार है आपके उत्तर प्रदेश सरकार। ऑप्शन नंबर पहला है इसका उत्तर प्रदेश, योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा ये शुरू किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में परशुराम कुंड मेला का आयोजन किस राज्य में किया गया? असम में, अरुणाचल प्रदेश में, सिक्किम में या फिर पश्चिम बंगाल में? तो परशुराम मेले का जो आयोजन किया गया है वो अरुणाचल प्रदेश में किया गया है। बी ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वाणिज्यिक फूलों की खेती को बढ़ावा देने के लिए सी एस आई आर जिसको फ्लोली फ्लोरिकल्चर मिशन का उद्घाटन जो है किसके द्वारा किया गया है? तो फूलों की खेती को जो है फ्लोरिकल्चर के भी नाम से जाने, फ्लोरिकल्चर के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे इसका जो सही होगा, एक ऑप्शन नहीं दिख रहा है, चलिए चारों ऑप्शन दिख रहा है, तो इसका जो ऑप्शन सही होगा पहला ही राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा इसको शुरुआत की गई थी, ऑप्शन पहला इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य में फ्रूट केक आंदोलन चर्चा में रहा? महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश है, आंध्र प्रदेश है या फिर हिमाचल प्रदेश है? तो ये फ्रूट केक आंदोलन जो चर्चा में रहा ये राज्य है आपका उत्तर प्रदेश। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने भांग की व्यावसायिक खेती को अनुमानित देने की, माफ कीजिए अनुमति देने की घोषणा की है? तो भांग की खेती का जो व्यावसायिक खेती करने की अनुमति मिली है वो राज्य है आपका Himachal Pradesh. Option number D इस प्रश्न का राइट आंसर, हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न है, किस देश ने पहली बार पानी के अंदर स्पेस टेलीस्कोप को स्थापित किया गया है जो न्यूट्रॉनों की खोज करेगा? तो ये रसिया के द्वारा, रूस के द्वारा किया गया है। ऑप्शन नंबर इसका भी राइट आंसर होगा। आप लोग देख रहे हैं इस समय रसिया जो है यूक्रेन को लेकर के चर्चा में चल रहा है, ठीक, तो इसका बी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, 30 मार्च 2021 को किस देश में heart heart of Asia conference का आयोजन किया गया जिसमें भारत के विदेश मंत्री ने भी भाग लिया? हार्ट ऑफ कॉन्फ्रेंस तो ये जो है आपका तजाकिस्तान है। ऑप्शन नंबर पहला इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। इसके साथ लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, किस कंपनी बायोटेक ने, माफ़ कीजिए, भारतीय कंपनी बायोटेक ने किस देश की कंपनी के साथ मिलकर कोरोना की ओरल वैक्सीन का निर्माण किया है? अमेरिका है, रसिया है, फ्रांस है या फिर ब्रिटेन है? तो ये अमेरिका के साथ मिलकर भारत जो है ओरल वैक्सीन का निर्माण किया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, अमेरिका। अगला प्रश्न है, मार्च 2021 में भारतीय नौसेना ने किस स्कॉर्पियन पनडुब्बी को नौसेना में शामिल किया जिसे साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है? अच्छा प्रश्न है, साइलेंट किलर। चलिए देखते हैं साइलेंट किलर को किस नाम से जाना जाता है। जो भारत की नौसेना को सौंपा गया है स्कॉर्पियन पनडुब्बी है वो, तो इसका नाम है I N S Karanj, जिसको साइलेंट किलर के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर इसका जो है सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, दो हज़ार छब्बीस, दो हज़ार इक्कीस में छब्बीस मार्च को किस देश ने सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल शाहीन वन ए का सफल परीक्षण किया गया है? तो यहाँ पे ये जो नाम है शाहीन फर्स्ट ए, इससे आप लोग को पता ही चल रहा होगा ये पाकिस्तान की है। ऑप्शन नंबर इसका जो है सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है तार्किक यानी कि रीजनिंग का, इसके ऑप्शन को हम बताएंगे, आप लोग इसको सॉल्व करिएगा, उसके बाद मिलान करिएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे जो इसका प्रश्न है, ये सूती कपड़ा का प्रतिनिधित्व जो है, प्रतिनिधित्व कौन करेगा? चलिए देखते हैं, ऑप्शन यहाँ पे नीचे लिखे गए हैं। तो इसका पहला ही ऑप्शन छः जो है राइट आंसर हो जाएगा, ठीक, ये ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, और अगले प्रश्न में जो पूछा गया है यहाँ पे चयन करना है। तो यहाँ पे दो गोला बना हुआ अंदर में और एक उसके बाहर बना हुआ, तो यहाँ पे बनाना है। तो परिवार यहाँ पे आपको देखेंगे तो पहला ही ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा, जिसमें परिवार, ये बड़ा सा परिवार है और इसके अंदर पति पत्नी रहते हैं, ठीक। चलिए पहला ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है और ये कथन निष्कर्ष का प्रश्न है। तो एक सौ तैंतीस का ऑप्शन क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर लीजिए, ऑप्शन हम बताते हैं। तो एक सौ तैंतीस का जो ऑप्शन सही होगा वो डी ऑप्शन सही होगा। इसमें ना तो पहला और ना तो दूसरा कोई भी सहमत नहीं होगा, डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। वन थर्टी फोर को देखते हैं, वन थर्टी फोर को जब देखेंगे तो इसमें भी जो है सेम है, कथन कौन सा कथन, सब कथन निष्कर्ष का है, यहाँ पे लिखे गए हैं, कथन लिखा गया है, निष्कर्ष लिखा गया है और आंसर भी लिखा गया है। आप लोग पढ़िए और बताइए कौन सा। तो यहाँ पे जो सही होगा पहला ही ऑप्शन इसका, सिर्फ कौवे चीते हैं, ठीक, पहला ही ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक सौ पैंतीस नंबर को लेते हैं, सेम प्रश्न है, कथन यहाँ लिखा गया है, निष्कर्ष लिखा गया है, ऑप्शन भी दिख रहा होगा।
पैंतीस का पहला है, कुछ सिर्फ निष्कर्ष पहला हिस्से सहमत है, मिलान कर लीजिएगा सॉल्व करके। अगला प्रश्न है, ये कंप्यूटर के प्रश्न को लिया गया है। चलिए देखते हैं कंप्यूटर के प्रश्न में कौन सा ऑप्शन सही होगा। 136 नंबर का प्रश्न है, टेबल में कॉमन जोड़ने के लिए कौन सा टैग इस्तेमाल होता है? चलिए यहाँ पे टैग ऑप्शन के रूप में लिखे गए हैं, आप लोग बताएंगे कमेंट करके कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पे ये टैग जोड़ना है तो ये जो है इसका बी ऑप्शन का प्रयोग करेंगे, ठीक। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, H T M L page में अगर टाइटल टैग का जो है, टाइटल टैग जो है किसको कहा जाता है? हैंड को कहा जाता है, आर्म को कहा जाता है, बॉडी को कहा जाता है या फिर फूटर को कहा जाता है। तो यहाँ पे हैंड जो होता है उसको टाइटल टैग के नाम से जाना जाता है H T M L page में। ऑप्शन नंबर पहला इसका हैंड सही, हैंड सही होगा। अगला प्रश्न है, जनरेटर मेटा टैग क्या बताता है? ऑप्शन चलिए दिख रहा है, तो ये जो बताता है वो पृष्ठ के निर्माण के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग हुआ है ये बताता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसी के साथ अगला प्रश्न है एक सौ उनतालीस नंबर में, इसमें लिखा गया है सेल पेंडिंग का मूल्य बढ़ाने से क्या होगा? तो इसका मूल्य बढ़ाने से सेल और सामग्री के बीच की दूरी बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ 140 नंबर को लेते हैं, इसमें पूछा गया है आप एक सूची को संख्या के साथ आइटम सूची कैसे बना सकते हैं? तो संख्या सूची को आइटम सूची बनाना है तो कैसे बनाया जाएगा, चलिए देखते हैं। 140 नंबर का ऑप्शन नंबर बी, इस टैग के द्वारा उसको आइटम सूची बनाया जा सकता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ कौशल, जीवन कौशल प्रबंधन एवं अभिवृद्धि के प्रश्नों को ले लेते हैं। तो इसका पहला प्रश्न यानी 141 नंबर का प्रश्न जो है वो है, स्कूलों में नैतिक शिक्षा दिए जाने के संबंध में आपका क्या विचार है? तो नैतिक शिक्षा के दिए जाने के संबंध में जो विचार होना चाहिए वो विचार होना चाहिए कि स्कूल में नैतिक शिक्षा की आवश्यकता दी जानी चाहिए। पहला ही ऑप्शन इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में है, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए किसकी आवश्यकता सबसे अधिक होती है या कौन सी की आवश्यकता अनिवार्य है? तो यहाँ पे प्रतिकूल जो परिस्थितियाँ हो, परिस्थितियों में भी अपने आप को ढाल लेना ही और परिश्रम में, परिश्रम से ना भागना ही, यही जो है जीवन के सफलता प्राप्त करने के लिए सबसे आवश्यक माना गया है या होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक अध्यापिका यह सुनिश्चित करना चाहती है कि उसके छात्र आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हैं, तो वो उसको क्या करना चाहिए? चलिए देखते हैं ऑप्शन को, उसके बाद ऑप्शन जो सही होगा उसको जिक्र करेंगे।
तो यहाँ पे जो अभिप्रेरित करती हैं तो उसको करना चाहिए कि अंतिम परिणाम पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय व्यक्तिगत रूप से बच्चों की अधिगम की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित करनी होगी। ठीक, तो ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, प्रधानाचार्य का मुख्य दायित्व क्या होता है? चलिए ऑप्शन देखते हैं। तो प्रधानाचार्य का मुख्य दायित्व क्या होना चाहिए, यही बताना है इसमें। ऑप्शन पढ़िए और कमेंट करके बताइए कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो जो प्रधाना अध्यापक का मुख्य दायित्व होता है वो शिक्षण योजना को नेतृत्व प्रदान करना ही, ऑप्शन यहाँ पे सी राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन सही होने के साथ लेते हैं अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न है, किस व्यवसाय को अधिक प्रतिष्ठित, प्रतिष्ठित माना गया है? तो यहाँ पे आपका जो शिक्षकों को जो है सबसे अधिक प्रतिष्ठित माना गया है, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, छात्रों के चरित्र निर्माण में सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका किसकी होती है? अध्यापक के उपदेशों की, स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र की, महापुरुषों के जीवन गाथा पढ़ाने की, या फिर धार्मिक शिक्षा की। तो यहाँ पे चरित्र निर्माण की बात किया गया है और वो भी छात्रों की। तो इसमें जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण भूमिका होती है वो होता है कि स्वयं अध्यापक के आदर्श चरित्र जिस प्रकार से होंगे, बालक भी जो है या छात्र भी उसी प्रकार से चरित्र निर्माण होगा। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, बाह्य अभिप्रेरणा में कौन सा शामिल है? चार यहाँ पे सेंटेंस लिखे गए, जैसे प्रशंसा और दोषारोप दोषारोपण है, प्रतिस्पर्धा है, पुरस्कार दंड है, परिणाम का ज्ञान है। तो इसमें ढूंढना है कि कौन सा बाह्य अभिप्रेरणा में शामिल है। चलिए ऑप्शन दिखा देते हैं कौन सा ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। चलिए दिख रहा है ऑप्शन आप लोग को, कमेंट करके आप लोग आंसर दें कौन सा इसका राइट आंसर होगा। तो बात करते हैं बाह्य प्रेरणा। बाह्य अभिप्रेरणा के बाहरी उत्तेजकों और सुदृढ़ों के प्रारूप पर यह निर्भर करता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो, जिसमें सभी ऑप्शन शामिल हो जाएंगे। एक मिनट, पहला, दूसरा, तीसरा सभी इसमें शामिल होंगे। ठीक है, चलिए इसी के साथ अगला प्रश्न लेते हैं। अगले प्रश्न में है, विद्यालय में छात्रों को उत्तम निर्देशन कौन प्राप्त करता है? विद्यालय प्रशासक, कक्षा का शिक्षक, बालक का संरक्षक या फिर सभी। तो यहाँ पे कक्षा का जो शिक्षक होता है ये विद्यालय में छात्रों का सबसे उत्तम निर्देशन प्राप्त प्रदान करता है। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ 149 को लेते हैं। तो इसमें पूछा गया है शिक्षक का मुख्य कर्तव्य क्या है? अच्छा प्रश्न है। तो शिक्षक का मुख्य उद्देश्य जो होना चाहिए छात्रों का कल्याण करे, ये भी होना चाहिए। अपने शिष्यों का, अपने विषय का ज्ञाता हो, ये भी सही है, अन्यथा वो पढ़ाएगा क्या। अगला प्रश्न है, प्रचार के उपदेशों का पालन करे। तो यहाँ पे डी ऑप्शन उपयुक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। लेते हैं इस प्रैक्टिस का आखिरी प्रश्न, और इस प्रश्न में कहा गया है कि शिक्षक का मुख्य कर्तव्य क्या है। अब यहाँ पे इस प्रश्न में पूछा गया था, अच्छा ठीक, दोनों प्रश्न एक ही है। शिक्षक, यहाँ पे शिक्षक का मुख्य कर्तव्य, यहाँ पे शिक्षक का मुख्य कर्तव्य एक ही प्रश्न है, लेकिन ऑप्शन जो है अलग टाइप से लिखे गए हैं। तो आप लोग को बताना है कौन सा इसका सही होगा। तो यहाँ पे जो मुख्य कर्तव्य होना चाहिए ये होना चाहिए कि कक्षा में प्रजातांत्रिक मूल्यों का प्रतिपादन करना चाहिए एक शिक्षक को। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो जाएगा। और इस बी ऑप्शन सही होने के साथ यहाँ पे हम लोग जो है इसके 150 प्रश्नों को कवर कर चुके हैं। आप लोग बताएंगे कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। अगर बात करते हैं जो प्रश्न स्किप किए गए हैं उसको छोड़ने के बाद आपके कितने प्रश्न सही होते हैं, कमेंट करके आप लोग अवश्य बताएंगे। और हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे कि आप लोग को दोस्तों को भी इसका फ़ायदा मिल सके। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिससे कि आप लोग को समय-समय से नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसके लिए बेल आइकन की घंटी को भी दबा दीजिए। मिलते हैं अगले प्रैक्टिस में, तब तक के लिए धन्यवाद।